यहाँ पर मैं दो मीटर एक प्लेन कपड़े को ही दुपट्टा बनाऊंगी, तो बाद में इसके साइड पे जो पीको है ना वो बाद में मैं करूँगी। तो सबसे पहले आप दुपट्टा के नीचे इस तरीके की कोई कार्डबोर्ड रख सकते हैं या फिर आप फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ रेड कलर यूज़ कर रही हूँ और वो भी फ्लैट ब्रश से, आप राउंड ब्रश से भी कर सकते हैं, बट मुझे इतना ही ब्रॉड चाहिए था तो फ्लैट ब्रश से एकदम आसान और बहुत जल्दी होती है, इसलिए मैं फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। साइड पे मैंने थोड़ी सी स्पेस रखा है क्योंकि मैंने पीको के लिए, अगर आप रेडी दुपट्टा के ऊपर करते हैं तो एकदम साइड पे से भी आप कर सकते हैं और कलर भी मनपसंद के कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं राउंड ब्रश से दिखाऊंगी कैसे आप ये फ्लावर बना सकते हैं, इसके बाद मैं फ्लैट ब्रश से भी दिखाऊंगी ये सेम फ्लावर आप फ्लैट ब्रश से कैसे बना सकते हैं। तो राउंड ब्रश से ये फ्लावर बनाना, ये डेजी फ्लावर बहुत ज़्यादा आसान है। आप देखिए इस तरीके से प्रेस करके एकदम सेंटर की तरह ले लीजिए, आपकी फ्लावर बन जाएगी। ये तो फिलबर्ट ब्रश से भी काफ़ी अच्छी होती है। यहाँ पर मैं फ्लैट ब्रश यूज़ करके आपको दिखा रही हूँ, दो नंबर की फ्लैट ब्रश। बट मेरे पास फिलबर्ट ब्रश से भी मैं दिखाती, बट वो ब्रश बहुत पुरानी हो गई है, वो ऑलमोस्ट ख़राब हो चुकी है <laughs> उसकी हेयर। तो इस तरीके से आप राउंड में फ्लैट ब्रश से भी कर सकते हैं। बट क्या है, फ्लैट ब्रश में आपको थोड़ी सी टाइम ज़्यादा लगेगी, आ, उसमें आपको राउंड ब्रश में बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगी, इसलिए ये फ्लावर तो मैं फ्लैट ब्रश से नहीं करने वाली हूँ, मैं राउंड ब्रश से ही करूँगी। बट एक्स्ट्रा मैंने ये ऑप्शन क्यों दिखाई, क्योंकि सबको इस तरीके की एकदम छोट एकदम इक्वल ये जो है ना, ये बहुत सारे मेरी फ्रेंड्स को पसंद है, तो वो भी कर सकते हैं फ्लैट ब्रश से। तो देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट सेम है, बट फ्लैट ब्रश से क्या है, मुझे थोड़ी सी ज़्यादा अच्छे लगते हैं उसमें जो फ्लावर बनती है, बट इसमें बहुत जल्दी हो जाएगी आपकी काम। वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक दुपट्टा में कितने सारे फ्लावर और कितने बड़े होते हैं, दो मीटर लंबाई में। मैंने साइड पे थोड़ी सी कट कर लिया है क्योंकि ब्रॉड बहुत ज़्यादा था इसलिए। तो जो कलर से आपको बॉर्डर करना है तो उस कलर से ही आप फ्लावर बना लीजिए। जैसे कि जैसे मैंने यह रेड कलर यूज़ किया है, अगर आप ब्लू कलर से करना चाहते हैं तो ब्लू कलर की बॉर्डर बनाइए और फ्लावर भी ब्लू कलर से ही बनाइए, तब जाके अच्छी लगेगी। अब इसके बाद जो ब्रांचेस होगी, लीव्स होगी, वो अलग कलर से हमें करना है। आप फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप शिफॉन के ऊपर पेंट करते हैं ना तो ज़रूर शिफॉन शिफॉन के ऊपर या कोई पतले टाइप का ऑर्गेन्जा के ऊपर भी अगर आप ये दुपट्टा, ये जो डिज़ाइन है बनाना चाहते हैं तो आप ज़रूर फ्रेम का यूज़ करें, क्योंकि वो कपड़ा बहुत पतला होती है और बैक साइड पे कलर बहुत स्प्रेड हो जाती है। आई I mean mean, कपड़ों के ऊपर कुछ नहीं रहता है, बस कपड़ों के बैक साइड पे ज़्यादा आ जाती है, तो कलर वेस्ट होती है, काम का कुछ भी नहीं होती है। बैक साइड पे चिपक भी जाती है।
और थोड़ी सी थिक टाइप की अगर कॉटन का कपड़ा यूज़ करते हैं तो आप नीचे इस तरीके की कार्डबोर्ड भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सैप ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से आपको ब्रांचेस सारी पत्ती बनानी है। बहुत ज़्यादा आसान है ऑनेस्टली। काम तो है क्योंकि दुपट्टा काफ़ी बड़ी है और बट इजी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर ये पत्ती थोड़ी सी छोटी हो गई थी तो मैं फिर से इसको थोड़ी लंबी कर रही हूँ। और इसके लिए मैं यहाँ चार नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये स्पाइरल की तरह होगा। और ये ब्रांचेस के लिए मैं ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। आप इससे थोड़ी सी ब्रॉड चाहते हैं तो चार नंबर की राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। बट ज़ीरो नंबर से ये ब्रांचेस ना बहुत पतली पतली ज़्यादा अच्छी लगेगी, क्योंकि अगर अब यहाँ भी ब्रॉड बनाएंगे तो ऑलरेडी हमने बॉर्डर कर लिया है रेड कलर से, थोड़ी सी इससे थोड़ी सी ब्रॉड, आई मीन बहुत ही ज़्यादा ठीक ठाक है, आई मीन जो बॉर्डर हमारी है। तो यहाँ पर भी अगर अब थोड़ी और ज़्यादा बनाएंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए। और ये जो कलर है ना, ये मैं सारे कलर में फेविक्रिल के यूज़ कर रही हूँ, बट आप कोई भी ब्रांड की कलर यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएगी। एक्रेलिक कलर यूज़ कर सकते हैं या फिर फैब्रिक कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ब्रांड की है, लोकल स्टेशनरी शॉप पे आपको मिल जाएगी या फिर आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, आपको <laughs> अमेज़न फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगी। और ये पेंट करने के बाद सबको डर लगता है ना कि ये आफ्टर वॉश ये उतर जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होती है। आ, गलती से भी अगर आपको एक दो बार जगह पर लग जाती है तो भी वो नहीं उठ जाती है। आ, आपको तुरंत ही वॉश करना पड़ता है, ये कलर इतना स्ट्रॉन्ग है। तो आ, ये देखिए मैंने सारे तो कर लिया है। अब ये फ्लावर को, ये थोड़ी थोड़ी अभी भी गीला गीला टाइप की है, तो ये ड्राई होने के बाद मैं यहाँ पर फ्लावर के सेंटर पे, यहाँ पर मैं सेरुलियन ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ। सर्कल सर्कल करना है, आपकी फ्लावर अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही करें। और ये हाथ से ही आपको वॉश करना है और पेंट के बाद 24 आवर्स के लिए इसको ऐसे रख दीजिए, एक बार बैक साइड पे 24 आवर्स के बाद एक बार प्रेस कर लेना, बस और कुछ नहीं करना है। আর বাঙালি হলে অবশ্যই কিন্তু বাংলায় কমেন্ট করো, কি জানতে চাও বলতে পারো। ये देखिए सारे फ्लावर के अंदर मैंने कर लूँगी। और ये है थ्री डी आउटलाइनर, एक्चुअली ये मेरे पास है इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ, नहीं तो आप ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश और एक्रेलिक या फैब्रिक कलर से भी ये डॉट डॉट करके कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है। अग, मैं यहाँ फ्लावर को थोड़ी सी और खूबसूरत दिखाने के लिए यूज़ कर रही हूँ, बट अगर आप ये नहीं करना चाहते कोई बात नहीं, आप फ्लावर के सेंटर पे एक वाइट डॉट कर देना या फिर कोई भी कलर से एक छोटी सी डॉट कर देना तो और ज़्यादा अच्छी लगेगी। कंप्लीट होने के बाद मैं ज़रूर दिखाऊंगी। बहुत थक गई थी ऑनेस्टली, ये इतना हेवी था। Thank you so much for watching. Video अच्छी लगने से एक बार लाइक ज़रूर कर देना, मुझे भी अच्छा लगेगा। ये देखिए after complete. Thank you so much for watching. Have a good day. Take care. Bye.